जै माता दी मित्रो कैसे हैं आप सभी आशा करता हूं मित्रो आप सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मित्रो कुछ लक्षन में आज आपको बताऊंगा जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि माता काली की शक्ती आपके साथ में है माता काली की कृपा आपके उपर है माता काली की शक्ति आपको प्राप्त होने वाली है उनकी शक्ति आपको सिद्ध होने वाली है यह लक्षन सिद्धी के बाद भी दिखाई देते हैं और सिद्धी से पहले भी दिखाई देते हैं यानि कि सिद्धी के जो व्यक्ति निकट हो जिस भी प्रकार से आप उनकी पूजा पाट कर रहे हैं और आपको सपने में माता काली के दर्शन हो रहे हैं तो ये बहुती अच्छा लक्षन है और बहुती शुब लक्षन है अगर सपने में आपको माता काली दर्शन दे रही हैं शाक्षात रूप से तो इससे बड़ा लक से अतिप्रसन हैं और वो आपके साथ में हैं इसलिए सपने में वो आपको दर्शन दे रही हैं दूसरी चीज अगर माता काली के दर्शन आपको सपने में नहीं भी ओरे लेकिन अगर आपको कोई काले रंग की महिला आपको सपने में दिखाई दे रही है यानि कि जिसका काले काले रंग का वर्ण है जिसका श्याम वर्ण है और वो आपको थोड़ा सा उग्र स्वरूप में दिखाई दे रही हैं सपने में जैसे कि उन्होंने पूरे बाल बिखे रखे हैं और उनकी बुजाएं काली हैं उनका पूरा मूँ काला है और उन्होंने लाल रंग की साड़ी पहन रखी है या काले रंग के वस्तरदारन कर रखी है तो अगर इस प्रकार की महिला भी आपको सपने में दिखाई देती तो इसका मतलब यह कि वो भी माताकाली का ही स्वरूप है ठीक है होता क्या है कि माता काली माता काली के अनंत रूप है और जिस भाव से हम उनकी साधना पूजा अरादना करते हैं तो उसी भाव से वो हमको दर्शन देने के लिए आती हैं तो हो सकता है आपके मन में माता काली का कोई और भाव चल रहा हो कोई और स्वरूप आपने अपने मन में धारन कर रखा है तो उसी स्वरूप में मातारानी आपको दर्शन देने के लिए आती है तो अगर कोई महिला दिखाई दे रही है आपको सपने में काले रंकी तो वो भ ठीक है अब इसके अलावा अगर आप माता काली की पूजा जब कर रहे हैं माता काली की साधना कर रहे हैं मंत्रगा जब कर रहे हैं तो आपको अपने शरीर में कमपन महसूस होने लगे वाइब्रेशन महसूस होने लगे ठीक है आपको ऐसा प्रतीत होने लगे कि जैसे कोई श कि अगर इस तरह से भी आपको हो रहा है पूजा करते वक्त साद्रा करते वक्त तो ये भी बहुत बड़ा लक्षण है कि माताकाली की शक्ति आपके साथ में है इसके अलावा जप करते वक्त साद्रा करते वक्त पूजा करते वक्त आपको बहुत ही जोर से खुश्बू आए क चमेली की खुश्बू बहुत जादा है, गुडहल के फूल की खुश्बू अगर आपको आती है, क्योंकि गुडहल का फूल देवी को बहुत जादा पसंद है, और गुडहल के फूल की आपको खुश्बू आ रही है, मोगरे की आ रही है, गूगल की आ रही है, तो भी आपक कौन जान सकता है वो जैसे जिस पे कृपा कर दे कोई नहीं बता सकता कि माता काली मा दुर्गा मा भगवती मा आदिशक्ती किसके उपर कब कहां कैसे कृपा कर दे इंसान की समझ से बहार है यह चीजे ठीक है इसके अलावा अगर आप रात रिकाल में सो रहे हो ठीक है आपको अपने घर में कोई साया घूमता हुआ नजर आए काले रंग की कोई परचाई आपको दिखाई दे तो वो भी माता काली ही होती है जो आपको परचाई के रूप में दर्शन देती है ठीक है सोते वक्त आपको ऐसा महसूस हो कि जैसे की कोई दैवी यह शक्ती आपके आस-प कूजा करते ऒक्त तो ये सारे चीज़े हैं ये सारे लक्षन और ये सारे संक्यत आपको ये बताते हैं कि देवे की कृपई रबत अगर आपके साथ में देवी की शक्ति है और आपने किसी के कुछ कह दिया तो वो चीज सत्त हो जाएगी वो चीज घट जाएगी ठीक है अगर आप किसी को बुरा कहे दोगे तो बुरा सही हो जाएगा किसी को अच्छी बात कहे दोगे तो अच्छी बात सच हो जाएगी तो ये भी एक बहुत बड़ा लक्षण है, जिससे आपको ये समझ जाना चाहिए कि माता काली की शक्ती आपके साथ में है, इसके अलावा मैं आपको और बताना चाहता हूँ, देखिए, जब माता काली की कृपा आपके उपर होगी ना, और माता की शक्ती आपके साथ में होगी, तो मा भगवती खुद ही आपको इतना आभास करा देंगी, खुद ही आपको इतना शक्षम बना देंगी, कि आप उनको पहचान लोगे बड़ी ही आसानी से, वो जब कृपा करेंगी ना तो आपको सब कुछ साफ साफ दिखाई देगा, खुली हांखों से दिखाई देगा, आपको बड़ी ही आसानी से पता चल जाएगा कि माता काली आपके साथ में है, उनकी शक्ती आपके साथ में है, तो बस आपको एकी चीज़ करनी है, उनकी साधना में लगे रहना है, उनकी सेवा में आपको लगे रहना है, उनकी भक्ती में आपको लगे रहना है, आज नी तो कल वो बहुती अच्छी क्रिपा आपके उपर करेंगी और आपकी मनोकामना भी पूरी करेंगी और आपके सारे काम भी बनाएंगी ठीक है मित्रो तो आश्चा करता हो मित्रो जो जानकारी मैंने आपको दिया आपको अच्छी लगी होगी पसंद आई होगी अगर जानकार वीडियो में जय मातारानी की